नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 13 अक्टूबर 2024 रविवार का दिन है। आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट तक, इसके बाद एकादशी तिथि लग जाएगी। और नक्षत्र है घनिष्ठा, शूल नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह तैंतालीस से दोपहर बारह तीस तक। राहु काल का समय शाम चार बजे से शाम पाँच तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। वृश्चिक राशि, आज का दिन ठीक है, लेकिन कुछ मामलों में थोड़ा भारी है। जैसे कि घर परिवार में थोड़ा तनाव हो सकता है और अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान बनाए रखेंगे तो उत्तम है। कार्यों को लेकर थोड़ी थकावट महसूस होगी। बच्चे हो सकता है आपकी उम्मीदों पर उतना खड़ा ना उतरे, लेकिन फिर भी वो बहुत हद तक बेहतर करेंगे। खर्चों को लेकर सावधान रहें, बेवजह खर्च ना करें, किसी को उधार ना दें और जीवन साथी से किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकता है, ध्यान रखें। परिवार में किसी सरप्राइज पार्टी का आयोजन हो सकता है, किसी संपत्ति संबंधी विवाद में बिल्कुल भी ना पड़े और अपने परिवार के सदस्यों को लेकर कहीं घूमने फिरने जाने का प्लान बनाते दिखेंगे। हालांकि महत्वपूर्ण जो भी आपके कार्य हैं, आर्थिक खासकर कार्य, उसको अभी टाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और गणेश जी को प्रणाम कर दिन की शुरुआत करें तो आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। तो आज का दिन किसी की सुनी सुनाई बातों पर ध्यान मत दीजिए, दोस्तों के साथ नहीं तो मनमुटाव होगा। जो विद्यार्थी हैं, सफलता प्राप्ति के लिए और मेहनत कीजिए, गायत्री मंत्र जरूर पढ़िएगा, पढ़ाई पर ध्यान दें। हालांकि पार्टी पिकनिक का आनंद लेंगे, रुके हुए कार्यों में गति आएगी, एक बार प्रयास जरूर कर लीजिएगा। और दूसरा, धन के मामलों में स्थिति धीरे धीरे बेहतर होगी, छिटपुट लाभ होते रहेंगे दिन भर। परिवार में सुख शांति है, स्थिरता है, लेकिन नौकरी व्यापार के मामलों में कुछ नयापन अगर आप ला सके तो आगे चलकर आपको लाभ जरूर मिलेगा। तो कुछ नया करना चाहते हैं तो जरूर करें। जो लोग प्रेम जीवन में हैं, पार्टनर की कोई पुरानी बात थोड़ा परेशान करेगा और लड़ाई झगड़े से बचने का प्रयास करें तो उत्तम। पुराने दोस्तों से मुलाकात होने से खुशियां बढ़ेंगी, तो यहाँ पर चीज़ें स्थिर है। और अपनी अगर आप जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, आपके साथ जो लोग काम करते हैं सबको साथ लेकर चलेंगे तो वो आपकी उम्मीदों पर भी खड़ा उतरेंगे। और इस समय जीवन साथी के साथ देर शाम स्थिति बहुत हद तक सुधार होगा। स्थिति में आर्थिक मामलों में नुकसान ना हो, इसलिए आपको पहले से सतर्क रहना है। और आज थोड़ा सा जैसे कि कोई किसी से वादा किया है तो आज हो सकता है आप पूरा ना कर पाएँ, लेकिन कोई करीबी मित्र आपका मदद जरूर करेगा किसी भी तरह का कोई अगर आप परेशानी में फंसे हुए हैं तब। तो बेवजह का थोड़ा भाग दौड़ है, क्रोध पर वाणी पर कंट्रोल रखिएगा। कीमती सामान चोरी ना हो जाए, खो ना जाए, इसका जरा ध्यान रखिएगा। व्यापार में कोई विश्वास पात्र व्यक्ति आपको धोखा दे सकता है, इसका ध्यान रखें। किसी प्रियजन हो सकता है कोई प्रियजन है जो अनचाही यात्रा के कारण आपसे दूर जाए या आप ही यात्रा के ज़रिए दूर जा सकते हैं। नौकरी प्राप्त करने के लिए प्रयास ज़्यादा तेज कीजिए। लंबी दूरी की यात्रा के भी योग हैं। आपका आज शुभ रंग रहेगा धानी, भाग्य साथ निभाएगा करीब पैंसठ प्रतिशत और आज भाग्यांक रहेगा तीन। तो इस समय जो लोग अविवाहित हैं, किसी तीसरे के दखल के कारण रिश्ते हो सकता है तय होते होते रह जाए।